मौसम विभाग के अनुसार बुधवार सुबह मध्यम स्तर का घना कोहरा होगा। इस वजह से मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी किया है। बुधवार यानी आज दिन में स्मॉग भी रह सकता है। अधिकतम तापमान पच्चीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान बारह डिग्री सेल्सियस रह सकता है। सोमवार के मुकाबले मंगलवार को न्यूनतम तापमान में तीन दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस की गिरावट हुई है। इस वजह से मंगलवार को इस सीजन में अब तक सबसे ठंडी सुबह रही है। रिज एरिया व लोधी रोड के आसपास के इलाकों में ठंड ज्यादा रही, लेकिन दिन में हल्की धूप निकलने से अधिकतम तापमान में थोड़ी बढ़ोतरी हुई है। वहीं सुबह के वक्त घना कोहरा होने से सफदरजंग के पास न्यूनतम दृश्यता एक सौ पचास मीटर रही। आई जी आई एयरपोर्ट के पास हल्का कोहरा होने से न्यूनतम दृश्यता छह सौ मीटर दर्ज की गई। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में मंगलवार को अधिकतम तापमान पच्चीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से दो डिग्री सेल्सियस कम है और पिछले दिन के मुकाबले एक दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस अधिक है। न्यूनतम तापमान बारह दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य है और इस सीजन में अब सबसे कम है। रिज एरिया में न्यूनतम तापमान सबसे कम आठ दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं लोधी रोड में न्यूनतम तापमान ग्यारह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। न्यूनतम तापमान पीतमपुरा में सबसे अधिक सोलह दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। घने कोहरे के कारण सफदरजंग के पास रात ढाई बजे से सुबह साढ़े पाँच बजे तक न्यूनतम दृश्यता एक सौ पचास रही। इसके बाद दृश्यता बढ़कर चार सौ मीटर हुई। वहीं आई जी आई एयरपोर्ट के पास तड़के तीन बजे से सुबह आठ बजे के बीच न्यूनतम दृश्यता छह सौ मीटर रही। शाम साढ़े पाँच बजे आई जी आई एयरपोर्ट के पास न्यूनतम दृश्यता बढ़कर ग्यारह सौ मीटर हो गई। सुबह में पालम में घना कोहरा रहा। यू पी के कई जिलों में घना कोहरा देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग के अनुसार आज यू पी के गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, मेरठ, शामली, अलीगढ़, लखनऊ, वाराणसी समेत कई राज्यों में कोहरा छाएगा। साथ ही कड़ाके की ठंड भी पड़ने की संभावना है। इसके साथ ही न्यूनतम तापमान में भी दो से तीन डिग्री गिरावट की संभावना है। मौसमी परिस्थितियों में हुए बदलाव के कारण दिल्ली एन सी आर में मंगलवार को स्मॉग की चादर पतली हुई। इस वजह से लोगों को स्मॉग से थोड़ी राहत मिली और दिन में हल्की धूप भी निकली। फिर भी मंगलवार को दिल्ली देश में सबसे अधिक प्रदूषित रही और एयर इंडेक्स चार सौ पचास से अधिक रहने के कारण हवा की गुणवत्ता खतरनाक श्रेणी में बनी रही। एन सी आर के शहरों में गाजियाबाद, गुरुग्राम और हापुड़ में एयर इंडेक्स चार सौ से अधिक गंभीर श्रेणी में रहा। मंगलवार को गाजियाबाद देश में दूसरा सबसे अधिक प्रदूषित शहर रहा। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि सी पी सी बी के अनुसार अभी तीन दिन दिल्ली में हवा की गुणवत्ता गंभीर श्रेणी में रह सकती है।